इस वीडियो में मैं आपके साथ में जो information share कर रहा हूं that is about to the video creation अगर video lecture prepare करना चाहते हैं तो जो video lecture है उसको कैसे prepare करते हैं वो information मैं इस video में आपके साथ share करूँगा related to the technology and about to the editing तो वो part है अगर आप interested हैं कि वीडियो लेक्चर आपको अपने जो subject हैं उसके prepare करना है तो फोर्द है क्या option आपके पास में है number one जैसे कि मैं अभी video camera के सामने हूं इस जगे मेरे पास में यह यह white board है यह black board है और मैं वहां कुछ भी explain कर सकता हूं तो एक camera है and that is just above यह एक white board है तो यह पहला option है direct यह एक camera की requirement है एक white board की requirement है second option क्या है second option यह है कि जो आपके पास computer system है PC आपका है उस PC पर आपने PPT जो है वो available है तो आप क्या कर सकते हैं screen recorder को use कर सकते हैं तो जो screen recorder होगा actually वो पूरी screen को जो है वो capture करेगा और साथ-साथ में क्या करेगा कि आपकी जो sound है उसको record करेगा तो इसमें दो option है number one की आपकी screen को record करेगा number two वो आपकी picture को भी record कर सकता है तो जो speaker actually जो presenter है तो उसकी जो presentation है वो भी दिखाई पड़ेगी और उसका जो यह जो face है जो picture है वो भी दिखाई पड़ेगा तो दो part possible है तीसरा part जो है कि यहां मेरे पास में यह कोई monitor screen है कोई बड़ा सा TV है और उस TV का जो है display में आपकी presentation available है तो महां आप explain कर सकते हैं कि यह चीज़ इस तरही के से रखा हुआ है तीसरी चीज़ क्या है कि आपके पास में अब power point presentation नहीं है आपके पास में graphics tablet है उस graphics tablet से आप कुछ भी लिखते हैं वा using the digital pen तो वो आट की screen पर appear होगा उस screen को आप record कर सकते हैं तो यहां पर भी screen recording है और साथ में अगर आप चाहें तो एक webcam के तुरू आप उस screen पर appear हो सकते हैं तो यह हम लोगों के पास हुआ fourth possibility यहां आपकी इच्छा है कि आप अपने वीडियो को आपका जो appearance है उस presentation में रखना चाहें या न रखना चाहें तो यह कुछ possibilities हैं जिनके तो आप अपना video lecture record कर सकते हैं second point आएगा कि अब यह screen recording जो software है वो कौन-कौन से हैं तो number one में बता दूँ कि मैं जो generally use करता हूं वो paid है उसमें मैं दो को ज्यादा prefer करता हूं एक screen-o-matic और दूसरा active presenter यह बोथ are free open access है आप इमको download कर सकते हैं और 10 minutes के लिए और 15 minutes के लिए इसमें जो है foundation है screen-o-matic पर आप 10 minutes के लिए यूज कर सकते हैं तो वहाँ 10 minutes की आप video बना सकते हैं उसके बाद में जो आप lengthy video बनाएंगे तो उसके लिए आपको वो purchase करना होगा तो description में मैं link दे दूँगा तो उसकी जो post है वो वहाँ पर available होगी active presenter थोड़ा costly है लेकिन इसका जो pre version है उस version में काथी कुछ आपको मिल जाएगा तो यह दो generally मैं use करता हूं जो screen recorder है और इनके साथ में अब जो software होगा या जो hardware है वो क्या है next segment next segment में मेरे पास में जो अभी योन का जो है graphics tablet है digital pen है उसको मैं use करता हूं लेकिन digital pen के लिए एक requirement होगी आपकी software क्या है उसके लिए तो वो मैं classpad और classnot और इस तरीके से यह one note जो book है उसको use करता हूं तो यहां का description में मैं वो भी provide कर दूँगा तो notes वज़रा के लिए मैं यह Microsoft one note उसको use कर लेता हूं अब इसके बाद में जो segment बजता है कि आपके पास में graphic stability a digital pen है तो उसको आप PPT के साथ में भी fuse करा सकते हैं तो महां पर fusion होगा कि आपके पास में powerpoint presentation है and you are using यह जो graphic stability a digital pen तो अब instead of mouse आप digital pen को use कर सकते हैं और यहां पर यह उसको explain कर सकते हैं जो भी आपकी powerpoint presentation के अंदर का point है right next जो segment बचता है उस segment में क्या है कि सारा कुछ आपके पास में अवलेबल हो चुगा है graphic stability powerpoint presentation है whiteboard है या screen recording के थूँ है तो यह सब option आपके पास में अवलेबल है इन में से आप कोई भी एक यूज कर सकते हैं और effectively अपना जो presentation है वो provide कर सकते हैं अपना video lecture जो है वो provide कर सकते हैं किसी भी assistant के लिए आप मुझ को message कर सकते हैं और it will be my pleasure to share this technical point with you कि आप वो video content जो है वो create कर पाएं और awareness जो है society को provide कर पाएं आप अपने जो skill है वो दूसरों को provide कर पाएं दूसरों के लिए help हूं तो इसके लिए मेरे site से जो भी कुछ support available मेरे साथ होगा या मुझ से hope आएगा वो मैं आपके लिए help करोगा तो यहां पर केवाल यह introductory है next video में मैं one by one कैसे उस software को या कैसे उस hardware को use करते हैं वो आपके साथ में discuss करूंगा explain करूंगा so thanks for watching चैनल को subscribe करिए like करिए save